प्यारे बच्चों, आज का वीडियो जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो में आप लोग को क्या करने वाले हैं, class 12 organic chemistry के एक यूनिट है, यूनिट 11, ठीक है, यूनिट 11, जिनका नाम क्या है आप सबको मालूम होना चाहिए, Alcohol Phenol एवं Ether. इस यूनिट के, ठीक है, 10 ऐसे very very important objective questions, ठीक है, वो भी आंसर के साथ क्या करेंगे इस वीडियो में आप लोग को बतलाएंगे। और ये सारे Objective questions जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है Bihar board exam 2025 के लिए, ठीक है, Bihar board exam 2025 के लिए ये दसों Objective questions जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन दसों Objective questions का आंसर आप लोग को करना क्या है, पूरी ईमानदारी के साथ क्या कर लेना है बाबू, कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। इस यूनिट का जो है 10, ठीक है, ज्यादा नहीं बतला रहे हैं, 10 ही Objective क्वेश्चन बतला रहे हैं, और वही Objective क्वेश्चन बतला रहे हैं जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है 2025 बोर्ड एग्जाम के लिए। और ये सारे Objective क्वेश्चन जो है क्वेश्चन बैंक से, ठीक है, ये सारा Objective क्वेश्चन जो है क्वेश्चन बैंक से सेलेक्ट किया हुआ Objective क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, ज्यादा आप लोग का टाइम नहीं लेंगे, ज्यादा टाइम लेंगे तो फिर आप लोग को अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि वीडियो भी काफी ज्यादा लॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। बाबू लोग, आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग थोड़ा सा घर में पढ़िए, मेहनत कीजिए, कोशिश कीजिए अच्छा रिजल्ट लाने का, ठीक है। इस तरह से मेहनत आप लोग को करना है कि आप लोग का बोर्ड एग्जाम में 400 प्लस नंबर आवे, ठीक है, 400 प्लस। तो अभी से जो है क्या करना है आप लोग को, पढ़ाई पर ध्यान देना है। ये नहीं सोचना है कि अभी बहुत टाइम है, ठीक है, तो अभी से नहीं पढ़ाई करेंगे, जब 2-3 महीना बोर्ड एग्जाम बचेगा तब पढ़ेंगे, तो फिर उस समय जो है आप 400 प्लस नहीं कर पाओगे, आपका रिजल्ट बेहतर नहीं हो पाएगा। बेहतर रिजल्ट चाहते हो, 400 प्लस चाहते हो, तो घर में जो है अभी से आप लोग मेहनत करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। मोबाइल पर जो है ना ज्यादा ध्यान नहीं देना है, ठीक है, कम से कम मोबाइल पर ध्यान देना है। मोबाइल पे ज्यादा ध्यान दोगे तो आपका पढ़ाई, आप सबको मालूम है कि आपका पढ़ाई क्या हो जाएगा बाबू, चौपट हो जाएगा। ज्यादा समझाएंगे तो आप लोग को गुस्सा आएगा, ये बात हमको मालूम है। तो खैर छोड़िए, चलिए पहला क्वेश्चन देख लीजिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, चार ऑप्शन भी देंगे, ठीक है। चलिए, अल्कोहल में सक्रिय क्रियाशील मूलक है, अल्कोहल में सक्रिय क्रियाशील मूलक है। ऑप्शन देख लीजिए, चार ऑप्शन इस प्रकार से है। ए में जो है आपका OH दिया हुआ है, बी में सी डबल ओ एच, सी में सी एच ओ और डी में आपका सी ओ, ठीक है। तो अल्कोहल में सक्रिय क्रियाशील मूलक इन चारों में से क्या होगा? ये वाला क्वेश्चन जो है Bihar board ऑब्जेक्टिव 2022 हो गया, 20 हो गया, 19 हो गया में आया हुआ है, यानी ये क्वेश्चन पूछा गया है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
वेरी इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखने में आप लोग को छोटा लग रहा है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है, यानी ओ एच हो जाएगा, जो बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन पर आप लोग को ध्यान देना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए, आपके सामने है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर दो भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखने से आपको लगेगा वेरी इजी क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ही छोटा क्वेश्चन, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो, मोनोहाइड्रिक Alcohol का सामान्य सूत्र है, मोनोहाइड्रिक Alcohol का सामान्य सूत्र है क्या होगा? ऑप्शन चार ऑप्शन दिया हुआ है, देख लीजिए आपके सामने है। ए में है आपका C N H two N plus one O H, B में है C N H two N plus two O H, C में है C N H two N O H, D में है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चार ऑप्शन आपका इस प्रकार से दिया हुआ है, इन चारों में से राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। मोनोहाइड्रिक Alcohol का सामान्य सूत्र, चार ऑप्शन है। और ये क्वेश्चन जो है Bihar board ऑब्जेक्टिव 2021 में आया हुआ है, ठीक है। बाबू लोग, आप लोग पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, घर में पढ़िए, तब न जाकर के आपका रिजल्ट बेहतर होगा, 400 प्लस होगा, ठीक है। अभी से आप लोग को पढ़ना है, ठीक है। ये नहीं सोचना है कि अभी जो है अगस्त महीना चल रहा है, हम लोग का एग्जाम तो फरवरी में होगा, इतना पहले क्यों पढ़ेंगे। इतना पहले नहीं पढ़ोगे ना बाबू तो फिर रिजल्ट बेहतर नहीं बनतो, यानी बढ़िया नहीं होतो। अब बढ़िया रिजल्ट चाहिए तो कर लिए अभी से पढ़ पढ़तो, समझली। अब ये से पढ़ोगे ना तो रिजल्ट अच्छा होगा आप लोग का, बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। चलिए ज्यादा आप लोग को बोलेंगे ना तो फिर आप, आप लोग को अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है, तो ज्यादा नहीं बोलते हैं। चलिए अब कम सम इसका डायरेक्ट आंसर बता देते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है ए हो जाएगा, C N H two N plus one O H. ये ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। देख लीजिए मोनोहाइड्रिक Alcohol का सामान्य सूत्र C N H two N plus one O H, ये सबका आंसर याद रखना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देख लीजिए। ये तो क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर तो लगभग सारे बच्चों को पता होगा क्योंकि बहुत ही इजी क्वेश्चन है। निम्न में से यानी चार ऑप्शन दिया हुआ है, उनमें से आपको बतलाना है मिथॉक्सी मीथेन का सूत्र, ठीक है। इन चारों ऑप्शन में मिथॉक्सी मीथेन का सूत्र क्या है, यानी कौन सा है, ये क्वेश्चन जो है Bihar board objective 2020 में आया हुआ है, ठीक है। चलिए ऑप्शन देख लीजिए, ए में दिया हुआ है C S three O C S three, B में है C S three C O C S three, C में है C two H five O C S three, D में है C two H five C O C S three. इस प्रकार से चार ऑप्शन आपका बाबू दिया हुआ है। निम्न में से कौन मिथॉक्सी मीथेन का सूत्र है, तो आप सबको मालूम होना चाहिए मिथॉक्सी मीथेन का सूत्र जो है ये आपका हो जाएगा ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ये तीन हो गया ना बाबू। क्वेश्चन नंबर चार देख लीजिए, पायरोलिग्नियस अम्ल में रहता है, पायरोलिग्नियस अम्ल में रहता है, क्या रहता है?
ठीक है, पायरोलिग्नियस अम्ल में रहता है, क्या रहता है? ये क्वेश्चन जो है Bihar board ऑब्जेक्टिव 2022 में आपका आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है बाबू। ऐसे भी आप लोग को पहले बतला चुके हैं, ये सारा Objective क्वेश्चन जो है क्वेश्चन बैंक से सिलेक्ट किया हुआ Objective क्वेश्चन है, और क्वेश्चन बैंक से ऐसा वैसा फालतू वालतू क्वेश्चन सेलेक्ट नहीं किया हुआ है बाबू। वही क्वेश्चन जो है इस यूनिट का सेलेक्ट किया हुआ है, जो आपके Bihar board एग्जाम 2025 के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ही को, ठीक हो। चल क्वेश्चन नंबर चार देख ले। पायरोलिग्नियस अम्ल में रहता है, ठीक है, दो प्रतिशत एसिटिक अम्ल, पचास प्रतिशत एसिटिक अम्ल, दस प्रतिशत एसिटिक अम्ल, बीस प्रतिशत एसिटिक अम्ल। ऑप्शन तो दिया हुआ, ऑप्शन चार गो इस प्रकार से दे ले हिको। ए में हिको दो प्रतिशत एसिटिक अम्ल, बी में हिको पचास प्रतिशत एसिटिक अम्ल, और सी में हिको दस प्रतिशत एसिटिक अम्ल, और डी में हिको बीस प्रतिशत एसिटिक अम्ल, ठीक है। तो ओकर आंसर की हो जातो आप सबका मालूम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ओकर आंसर की हो तो मालूम है, ठीक है। तो मालूम नहीं है तो ध्यान से इधर सुनो। पायरोलिग्नियस अम्ल में रहता है, ठीक है, पायरोलिग्नियस अम्ल में रहता है, कौन चीज रहता है? चार गो ऑप्शन दे ले ही को, तो दस प्रतिशत एसिटिक अम्ल, ये ऑप्शन यानी सी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही ही को, यानी सी ऑप्शन जो हो बिल्कुल सही को, यानी सही को सी, दस प्रतिशत एसिटिक अम्ल। तो याद रखियो दस प्रतिशत एसिटिक अम्ल, ठीक हो। तो इस प्रकार से अब तक कितना क्वेश्चन बतला दिलियो, चार ठो, यानी चार क्वेश्चन अब तक बतला दिए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर पांच भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और वेरी इजी क्वेश्चन है, ठीक है। देख लीजिए, यौगिक का नाम है आपका दिया हुआ है, यौगिक का नाम है, बेंजीन में OH समूह है, इस यौगिक का नाम क्या है? बेंजीन में OH समूह जुड़ा हुआ है, देख लीजिए बेंजीन में OH समूह जुड़ा हुआ है, तो इस यौगिक का नाम क्या है वो आपको बतलाना है, ठीक है। और बहुत इजी क्वेश्चन है, लग रहा है क्वेश्चन आप लोग को देखने में छोटा लेकिन है इंपॉर्टेंट। चलिए ऑप्शन देख लीजिए। ए में आपका दिया हुआ है बेंजीन हाइड्रोक्साइड, बी में है फिनॉल, सी में है फिनाइल, डी में है क्लोरोबेंजीन। तो इस प्रकार से चार गो ऑप्शन देले है, ठीक है, यानी दियल ही को, और इनमें से चार ऑप्शन में से एगो राइट ही को, यानी एगो सही ही को। अब सही कौन तो ही को, तो इस बात को जो है आप लोग को पता होना चाहिए। तो बेंजीन में OH समूह जुड़ा हुआ है, तो इस यौगिक का नाम आप लोग क्लास टेंथ में भी पढ़े हो, इलेवेंथ में भी पढ़े हो और ट्वेल्थ में भी पढ़े हो। तो बेंजीन में OH समूह यदि जुड़ा हुआ है तो उसको हम लोग फिनॉल कहते हैं, यानी फिनॉल कहा, ये फिनॉल याद रखना, कौन जी कहा ये फिनॉल। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी बेंजीन में OH समूह जुड़ा हुआ है तो इसको हम लोग फिनॉल कहते हैं, यानी फिनॉल कहा ये, यानी फिनॉल कहते हैं। ये क्वेश्चन Bihar board ऑब्जेक्टिव 2019 में पूछल को, यानी पूछल ही को, यानी 2019 में आयल ही को, यानी 2019 में आलो। चल क्वेश्चन नंबर छह, ग्लिसरॉल है, ग्लिसरॉल है क्या है, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है या डाईहाइड्रिक अल्कोहल है या ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल है या प्राइमरी अल्कोहल है। चार अल्कोहल दिया हुआ है, यानी देले ही को मोनोहाइड्रिक अल्कोहल या डाईहाइड्रिक अल्कोहल या ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल या प्राइमरी अल्कोहल। यानी ग्लिसरॉल क्या है, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है या फिर आपका डाईहाइड्रिक अल्कोहल है या ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल है या प्राइमरी अल्कोहल है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बाबू सबको मालूम होना चाहिए। 2010 और 2017 Bihar board ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आया है, यानी आयलो यानी आवल हिको, समझली। और 2025 के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हिको, ठीक हो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, सी इनका राइट है। देखिए आप लोग पढ़िए, घर में पढ़ने पर ध्यान दीजिए, जब तक आप लोग घर में न पढ़ भी तो फिर तो निक रिजल्ट बढ़िया नहीं हो। तो यदि तो नहीं चाही कि रिजल्ट तो नहीं बढ़िया अच्छा खासा हो, यानी अच्छा खासा हो तो, तो कर लिए तो घर में थोड़ा कम से कम चार से पाँच घंटा डेली पढ़े हो तो, नहीं पढ़बी तो फिर रिजल्ट बढ़िया नहीं, पास तो कर जाबी, फेल तो कोई नहीं हो तो पास तो सब कर भी, ठीक हो। लेकिन अच्छा रिजल्ट चाहिए, यदि अच्छा रिजल्ट तो चाहिए कि हमारा अच्छा रिजल्ट होवे, 400 प्लस होवे, ऐसा रिजल्ट होवे कि गांव समाज में तोर नाम हो तो, तो ऐसा का रिजल्ट के लिए अभी पढ़े लो थोड़ा, अभी से पढ़ो बाबू, मेहनत करो, अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। पढ़ाई करोगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा ही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन सब आप लोग को लग रहा है छोटा, लेकिन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फालतू का क्वेश्चन आप लोग को नहीं बतला रहे हैं। चलिए one degree, two degree, three degree alcohol में अंतर जांच ज्ञात करते हैं। क्वेश्चन कितना अच्छा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Bihar board ऑब्जेक्टिव 2017 में आया हुआ है, हम लिख भी दिए हैं। देखिए कौन क्वेश्चन कब आया हुआ है Bihar board में, वो साइड में हम लिख भी दिए हैं, इसलिए लिख दिए हैं ताकि आप लोग को ये लगे कि नहीं ये सब क्वेश्चन Bihar board में आया हुआ है, तब जाकर के आप लोग क्या करोगे, क्वेश्चन वहां पर ध्यान दोगे। नहीं लिखेंगे नहीं तो, तो सर बोले को अब इंपॉर्टेंट है को नहीं को अब लिख दिलियो तो नहीं दो हजार सत्रह में आलू रे नहीं तो गड़बड़ा तो नहीं याद करबी, फिर तो नहीं याद करबी, इसीलिए हम साइड में लिख दिलायो कि Bihar board में कब कब ये वाला क्वेश्चन आलो ही को यानी आवल ही को, ठीक हो। चलिए ऑक्सीकरण विधि से ए में, बी में है लुकास प्रतिकारक जांच से, सी में है विक्टर मेयर परीक्षा से, और डी में है उपर्युक्त सभी से। तो one degree, two degree, three degree alcohol में अंतर जांच ज्ञात करते हैं, तो ये तीनों से, ठीक है। तो उपर्युक्त है सभी से, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है बाबू, कर लेना, नहीं करोगे आ जाएगा बोर्ड एग्जाम में, फिर जाके पछताओगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देख लीजिए, ईथर का केंद्रीय ऑक्सीजन परमाणु, ईथर का, ठीक है। अब ईथर जैसे C S three single bond O single bond C S three, इसमें कौन सा क्रियात्मक समूह है, ईथर। आप तो ऑक्सीजन पर जानते हो दो गो युग्मित इलेक्ट्रॉन होता है कि नहीं होता है, तो दो सिग्मा बंध है, तो टू सिग्मा दो गो लोन पेयर एलपी, तो कितना आया चार, चार का क्या होता है एसपी थ्री, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एसपी थ्री हो जाएगा। ईथर का केंद्रीय ऑक्सीजन परमाणु का प्रसंकरण होता है सी में एसपी थ्री। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर आप लोग को बतला दिए हैं। चलिए दो क्वेश्चन आप लोग का बचा हुआ है इस यूनिट का, बतला देते हैं। और यदि इस यूनिट का Objective question और चाहिए आप लोग को तो कमेंट करके जरूर बतलाना, अगला वीडियो आप लोग को आप लोग के लिए बना देंगे, उसमें भी दस Objective question इस यूनिट का बतला देंगे, ठीक है।
तो 10 ही क्वेश्चन आप लोग को इसलिए बतला रहे हैं ताकि वीडियो छोटा रहेगा ना, तो फिर आप लोग को अच्छा लगेगा। तो 8 क्वेश्चन हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 की ओर चलिए, तो क्वेश्चन तो चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 9 भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एल्डोल संघनन अभिक्रिया के बारे में सर आप लोग को बतलाए होंगे, यहां भी नहीं बतला पाएंगे, अभी बतलाएंगे, इनके बारे में व्याख्या करेंगे, वीडियो काफी ज्यादा लॉन्ग हो जाएगा। अभी हम क्या कर रहे हैं, आप लोग को फटाफट आंसर बतलाते चले जा रहे हैं। तो एल्डोल संघनन अभिक्रिया से रिलेटेड Objective questions आना ही आना है बोर्ड एग्जाम में, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से किसमें एल्डोल संघनन अभिक्रिया होता है, ठीक है। ऑप्शन दिया हुआ है, ए में आपका दिया हुआ है फॉर्मेल्डिहाइड दिया हुआ है, ठीक है, बी में आपका मेथॉक्सी मीथेन दिया हुआ है, सी में आपका बेंजल्डिहाइड है और डी में आपका एसिटल्डिहाइड है, ठीक है। तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप सबको मालूम होना चाहिए। एल्डोल संघनन जो है एल्डिहाइड देता है, लेकिन वैसा एल्डिहाइड देता है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन होना जरूरी होता है। तो खैर छोड़िए, अभी शॉर्ट में समझिए, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी इस क्वेश्चन में इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, एसिटल्डिहाइड हो जाएगा। एल्डोल संघनन अभिक्रिया देता है वो आपका एसिटल्डिहाइड देता है, ठीक है। तो एल्डोल संघनन अभिक्रिया के बारे में सर बतलाए होंगे, या नहीं समझे हो तो आप कमेंट करके हमको जरूर बतलाना कि सर एल्डोल संघनन अभिक्रिया के बारे में एक अच्छा जैसा वीडियो बना दीजिए, तो हम जरूर बना देंगे, ठीक है। अभी राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 बाबू, ये भी क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्रिग्नार्ड प्रतिकारक यानी ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के बारे में आप लोग को सर बतलाए होंगे, आप सबको मालूम है आर एम जी एक्स, ठीक है, ये आपका क्या है, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। इस रूप में कोई भी यौगिक को देखोगे, आर मतलब एल्किल, एम मतलब मैग्नीशियम, एक्स मतलब हैलाइड, ठीक है। तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जैसे C S three M G M G C L इस रूप में है ना, एल्किल मैग्नीशियम क्लोराइड यानी एक्स हैलाइड, तो ये आपका क्या है, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। इस रूप में किसी को भी, किसी यौगिक को देखोगे तो समझ जाना वो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। तो खैर छोड़िए, उधर नहीं जाना है। उसको प्रतिकारक भी बोलते हैं अभिकर्मक को। ग्रिग्नार्ड प्रतिकारक बनाने के लिए ईथर में मैग्नीशियम डालकर किसके साथ प्रतिक्रिया कराते हैं, ऑप्शन के हिसाब से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्योंकि आप सबको मालूम है जब आप ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक को बनाते हो उसमें क्या होता है, एल्किल होता है, ठीक है, उसको मैग्नीशियम एल्किल हैलाइड होता है, क्या होता है, एल्किल हैलाइड होता है, उसको मैग्नीशियम के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में अभिक्रिया कराते हैं तो आपको एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड प्राप्त होता है, जो आपका ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो, सी हो जाएगा, सी एथिल क्लोराइड, ठीक है। तो इस प्रकार से आज की वीडियो में 10 Objective questions इस यूनिट का क्या किए हैं बाबू, बतला लो, बतला लो, मतलब बतलाए हैं, ठीक है। तो ये दसों Objective क्वेश्चन जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हल्का में लोगे बोर्ड एग्जाम में पछताओगे, इतना पछताओगे कि हम कह नहीं सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन लग रहा है आप लोग को छोटा छोटा, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है 2025 Bihar board एग्जाम के लिए। ऐसे भी आज का वीडियो स्पेशल जो है Bihar board एग्जाम के लिए है बाबू, ठीक है, कर लेना बाबू, हल्का में नहीं लेना, ठीक है। बार बार आप लोग से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस यूनिट का और Objective क्वेश्चन चाहिए, यूनिट 11 Alcohol Phenol एवं Ether का, यानी इस यूनिट का और Objective क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बतलाना, ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बतलाना कि सर इस यूनिट का और हमको Objective क्वेश्चन चाहिए, वही Objective क्वेश्चन चाहिए जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो हम जरूर बना देंगे। अब एक ही एक ही वीडियो में हम 50 क्वेश्चन आप लोग को बतला दें, अब वीडियो एक घंटा, आधा घंटा, डेढ़ घंटा का बन जाए तो फिर आप लोग को अच्छा लगेगा? वीडियो आप लोग देखोगे, 10 मिनट का वीडियो तो ढेर देख रहे हो, एक घंटा का वीडियो कहाँ देखोगे, ठीक है। तो जो जो चैनल पे नए हो ना बाबू, उनसे रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के विनती है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, या सब्सक्राइब कर लियो, हाथ जोड़ के बोला हो। आज जो वीडियो देख रहे हो उनसे हम क्या कह सकते हैं कि आप लोग बाबू यदि वीडियो देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब पहले ही कर लिए हो, तो आप लोग क्या करोगे, लाइक करोगे या तो फिर वीडियो को शेयर करोगे। और जो चैनल पे नए हो उनसे हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं, हाथ जोड़ के विनती कर सकते हैं कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। चलिए आज के वीडियो हम लोग क्या करते हैं, यहीं से समाप्त करते हैं। धन्यवाद।